एक पशुपती व्रत होता है यदि कोई विशेश समस्या हो जो आप नहीं बता सकते किसी को बहुत तकलीफ चल रही हो बहुत कश्ट हो रहा हो बहुत जादा दुखी हो तो पाँच सुम्बार पशुपती व्रत कर लो कितने सुम्बार? पाँच पशुपती व्रत करने का नियम अच्छे से समझ यह दा पाँच सुम्बार करना है कोई से भी सुम्बार से चालू कर सकते हो केसे करना है? सुभा के समय पर भगवान संकर का अभीशेक पूजन करने मंदिर में चले जाओ पूजन अर्चना अराम से करकर आओ शाम के समय वही थाली लाकर घर में रख लो सुभे के समय फलहार कर लो या मीठे का भोजन कर लो अर्थात मीठे का भोजन मतलब फलारी भोजन जो भी मीठे का है वो करे शाम के समय घर से छे दिये लगा कर लेकर जाएं घी के, कितने दिये, छे, साथ में कुछ मीठा बना कर लेकर ले, शंकर जी के मंदर में जाकर मीठे के तीन हिस्से कर ले, दो हिस्से मंदर में रख दें, एक हिस्सा अपने साथ लेकर आना, मंदिर से जो छे दिये लेकर गए हो वो पाँच दिये भगवान संकर के सामने लगा दो पशुपती नात के नाम से अपनी कामना करता एक दिया बापिस रखे थाली में लिया जब घर में प्रवेश करें घर के अंदर प्रवेश करते समय राइट भाग में प्रवेश करेंगे उसका जो हिस्सा लेकर आए हो, वो हिस्से के साथ में भोजन कर लिजीए. इसको करते हैं, पशुपती ब्रत. मातर पांच ब्रत कर लो. अगर कोई समस्या है, तकलीफ है, बहुत कष्जत है ब्रत. कोई दिक्वाझ आ गई है, कोई बिमारी आ गई है, बहुत कश्ट जादा हो रहा है, कोई करजा बढ़ गया है, कोई देन लेन रे गया है, कोई परिशान कर रहा है, तो परशुपति व्रत आप कर सकते हैं, ये व्रत आपको जीवन में पांच व्रत करोगे और काम सफल हो जाएं, इसको कहते हैं,